hello friends, मेरे चैनल Anita Natural beauty में आप सभी लोगों का दिल से स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी फेस वॉश लगाते हैं तो आपकी स्किन में खिंचा खिंचापन महसूस होता है या आपको मार्केट वाला फेस वॉश सूट नहीं करता है, तो उसके लिए मैं आज आपको एक फेस वॉश बन, बनाना बताऊंगी जिससे आपके जितने भी दाग धब्बे होंगे सब लाइट हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, उसको बनाने के लिए हमें चाहिए एक क्लीन बाउल ले लेना है और हमें ले लेना है वन टेबल स्पून इसमें chawal ke aate. अब अपने स्किन के अकॉर्डिंग लेंगे। अगर आपको फेस पे लगाना है तो आप फेस पे लगा सकते हैं, अगर आपको पूरी बॉडी में भी लगाना है तो आप पूरी बॉडी में भी लगा सकते हैं। और फ्रेंड्स, सेकंड हमें रॉ मिल्क ले लेना है, कच्चा दूध। अगर आपके पास कच्चा ना हो तो पका हुआ भी ले सकते हैं। हमें इसको अच्छे से एक पेस्ट सा बनाना है। और फ्रेंड्स, हमें ले लेना है इसमें one tablespoon, sorry half tablespoon इसमें कॉफ़ी पाउडर। ये तीनों इंग्रेडिएंट्स को आपको आपस में बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड्स, ये आपकी स्किन के दाग धब्बों को भी लाइट करता है और आपको बहुत अच्छा सा ग्लो आपकी स्किन पे लेके आता है। तो मॉर्निंग में फ्रेंड्स, आप इसको जब भी आप फेस वॉश करते हैं तब अपनी स्किन पे इसको आपको अप्लाई करके हल्का सा मसाज करना है अपनी स्किन पे, बस दो एक सेकंड के लिए। और अपनी स्किन पे अगर आप चाहे तो इसको पाँच मिनट तक रख के छोड़ भी सकते हैं और चाहे तो आप तुरंत भी फेस वॉश कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, इसको आपको डेली जब फेस वॉश करते हैं तो आप इसी से करिएगा, हल्के हाथों से करिएगा। तो फ्रेंड्स, इसको आपको एक हफ्ते में ही आपकी स्किन आपको ब्राइट और ग्लोइंग लगने लगेगी। आइए फ्रेंड्स, इसको मैं आपको लगा के दिखाती हूँ। इसको आप इस तरीके से लेना है और आपको अपनी पूरी स्किन पे अप्लाई कर लेना है। और फ्रेंड्स, इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आपकी स्किन को बहुत अच्छे से ये क्लीन भी कर देता है। और आपकी स्किन पे जितने भी दाग धब्बे होंगे उनको भी ये रिड्यूस करता है और आपकी स्किन में जो आप फेस वॉश करने के बाद जो इचनेस महसूस करते हैं वो भी ये नहीं करता है। और इसकी यूज के बाद फ्रेंड्स, आप फेस वॉश मत करिएगा, इसी से बस वॉश करिएगा और एक हफ्ते में ही आपको बहुत अच्छे खासे इसके रिजल्ट देखने को मिलेंगे। और फ्रेंड्स, इसका अगर रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो वाइट हेड ब्लैक हेड तो कभी भी आपकी स्किन पे नहीं होंगे। तो फ्रेंड्स, आप चाहे तो इसको पाँच मिनट रख सकते हैं और नहीं तो आप फेस वॉश कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको भी इसी तरीके से अपनी स्किन पे अप्लाई कर लेना है। और फ्रेंड्स, इसको ऑल स्किन टाइप के लोग अपने लिए यूज कर सकते हैं, चाहे वो आपकी स्किन ड्राई हो, चाहे ऑयली हो, चाहे कॉम्बिनेशन हो। और फ्रेंड्स, इसको बच्चे भी अपनी स्किन पे अप्लाई कर सकते हैं और बड़े भी अपनी स्किन पे अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं मैंने अपना फेस वॉश कर लिया और कितने अच्छे से मेरी स्किन पे ग्लो सा आ गया। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी रेगुलर इस्तेमाल करेंगे तो आपकी स्किन भी धीरे-धीरे क्लियर हो जाएगी। और फ्रेंड्स, आज का ये जो मेरा रेमेडी आप लोग को थोड़ा सा भी पसंद आया होगा तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही नई नई वीडियो आप लोगों के लिए लेके आती रहूँगी। और फ्रेंड्स, इस रेमेडी को अगर आप इस्तेमाल करते हैं और आपको थोड़ा सा भी पसंद आता है, रिजल्ट अच्छे मिलते हैं, तो कमेंट भी ज़रूर करिएगा।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का दिल से धन्यवाद। फ्रेंड्स सपोर्ट ज़रूर करिएगा।